जरूरत है इनके आपलन की जिसे ध्यान में रख भावत सरकार के आवासन और शेहरी कारे मंत्राले ने 13 अगस्त 2018 को Ease of Living Index चाहिए किया इस कारे की दूसरी कड़ी के रूप में पहले से भी अधिक प्रभावी कारों के साथ Ease of Living Index 2019 को नौच किया जा रहा है जिनका आपलन 50 इंडिकेटर्स द्वारा किया जाएगा साथी Citizen Perception Survey की साहता Maira Fashions, an exclusive range of designer collection Swami Complex and Vegamal Ajmeer Ease of Living Index के सम्मद में आज ये प्रेस कॉन्फरेंस किया गया है और भारत सरकार के Ministry of Housing and Urban Affairs का ये एक पहल है और इसमें मुख्य रूप से इस इंडिक्स के माधियम से सरकार ये जानने का प्रयास कर रही है कि सहरों में उनके रहने के लिए क्या-क्या सुविदाए है और उसमें ये भी है कि सहरों में जो उनका प्लानिंग करना है फ्यूचर में और उनके मैनेजमेंट के लिए एक परिणाम आधारी डिष्टिकोन अपनाने में मदद मिले और सहरों के बीच एक स्वस्थ प्रतिस्त परभा भी कायम हो जिसमें कि इतने भी स्मार्ट सिटीज हैं उसमें एक दूसरे के पती ये कंपेडिशन की भावना भी आए और इसमें मुकरूप से 24 प्रशन है इसको गूगल प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं इस सर्वे को आप के माधियम से और हम लोगों ने अभी कुछ दिनों पहले ही इसे अकबार में भी दिया है इसका विग्यापन तो उद्देश से ये है कि सभी सहरवासी इस सहर को हम किस तरह से रेट करते हैं इन 24 प्रशनों पे उस पे अपना व्यू दें और इससे ये निकल के आएगा कि ये इंडेक्स जो है उस इंडेक्स में हमारी क्या भागिदारी होती है और हमारे सहर में क्या-क्या सुविधाएं हैं और किस तरह का इसमें यहां पे governance है, किस तरह की यहां पे सामाजिक परिप्रेच में क्या वेवस्ता है और अपनी देश की अर्थवास्ता में इसमें कितना हम योगदान कर रहे हैं तो मेरा आप सभी से आग रहे है, सभी सहरवाशियों से आग रहे है कि इस Ease of Living Index के सर्वे में आप सामिल हो, इस एप को डाउनलोड करें और अपना व्यू दें। तो कितना लक्षी रखा है? इसमें एक सिर्जन परसेप्शन सर्वे का जो टार्गेट दिया गया, वो करीब 6,032 लोगों का है, तो मैं उमीद करता हूँ कि इससे ज़्यादा लोग ही सर्वे में सामिल होंगे और अपना व्यू देंगे. कर दो कितना व्यू दें।